Welcome friends, deep water chapter में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए line to line, word to word translation लेकर आए हैं। हिंदी में आपको इस पूरे चैप्टर का हम ट्रांसलेशन समझाने जा रहे हैं और आप इसे ध्यान से समझे, आपको पूरा चैप्टर आसानी से ये समझ में आ जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। It happened when I was ten और eleven years old. I had decided to learn to swim. ऐसा तब घटित हुआ जब मैं दस या ग्यारह वर्ष का था। मैं तैरना सीखना चाहता था, उसका मैंने डिसाइड यानी कि निर्णय कर लिया था। There was a pool at the Y M C A. Y M C A में एक तालाब था, एक पूल था। In Yakima that offered exactly the opportunity, जो वास्तव में अवसर प्रदान करता था। एक पूल था, तरणताल था, वहाँ पर मैं सीखना चाह रहा था। The Yak the Yakima river was treacherous. जो यकिमा नदी थी वो ट्रेचरस यानी डेंजरस, काफ़ी खतरनाक थी। और mother continually warned against it and kept fresh in my mind the details of each drowning in the river. माँ लगातार इसके खिलाफ चेतावनी देती रहती थी और नदी में डूबने की हर घटना के विवरण को मेरे दिमाग में ताज़ा बनाए रखती थी। But the Y M C A pool was safe. लेकिन वाई एम सी ए का तरणताल पूरी तरह से सुरक्षित था। It was only two और three feet deep at the shallow end. ये जो उथला हुआ छोर था उसकी तरफ दो या तीन फीट ही गहरा था। And while it was nine feet deep at the other, जबकि दूसरी तरफ ये नौ फीट गहरा था। The drop was gradual, और जिसका ढलान था, इसकी जो गहराई थी वो भी धीरे धीरे थी, यानी कि एक साथ ये गहरा नहीं था। I got a pair of water wings and went to the pool. मैंने जलपंख लिए और ताल पर चला गया। I hated to walk naked into it and show my skinny legs. मैं इसमें ताल में बिना कपड़ों के वहाँ पर जाने में और अपनी स्किनी पतली पतली टांगों को दिखाने में मुझे हेट होती थी, नफरत होती थी। But I subdued my pride and did it. लेकिन मैंने अपने प्राइड, आत्मसम्मान पर सबड्यूड, कंट्रोल, नियंत्रण किया और मैं वहाँ चला गया।
From the beginning however I had an aversion to the water when I was in it. शुरुआत में मुझे पानी में बहुत ज़्यादा अवर्शन था, यानी कि बहुत ज़्यादा इससे डिसलाइक करता था मैं, मुझे नफरत थी, बिल्कुल पसंद नहीं था पानी में जाना शुरुआत में। This started when I was 3 or 4 years old and father took me to the beach in California. इसकी शुरुआत तब हुई थी जब मैं 3 या 4 साल का था, तब मेरे पिता मुझे कैलिफोर्निया में समुद्र तट पर लेकर गए थे। He and I stood together in the surf. वो और मैं, हम दोनों वहाँ पर लहरों के झाग में खड़े हुए थे साथ साथ। I hung on to him, मैंने उन्हें कसकर पकड़े रखा था। Yet the waves knocked me down and swept over me. फिर भी लहरें इतनी विशाल थी कि उन्होंने मुझे नॉक्ड मी डाउन, मुझे गिरा दिया, एंड स्वेप्ट ओवर मी, और मेरे ऊपर से निकल गई। I was buried in water, मैं तो पानी में ही दफन हो गया था। My breath was gone, मेरी सांस चली गई। I was frightened, मैं डर गया। Father laughed, but there was terror in my heart at the overpowering force of the waves. मेरे पिताजी हंसने लगे, लेकिन मेरे दिल में उन लहरों की अत्यंत शक्तिशाली ताकत का खौफ, आतंक पैदा हो गया। My introduction to the YMCA swimming pool revived unpleasant memories and stirred childish fears. YMCA के तरणताल से मेरे प्रथम परिचय ने बुरी स्मृति को, बुरी स्मृतियों को पुनर्जीवित कर दिया और बचकाने भयों को आंदोलित कर दिया। But in a little while I gathered confidence. किंतु थोड़ी ही देर में मैंने अपना आत्मविश्वास पा लिया। I paddled with my new water wings, watching the other boys and trying to learn by aping them. मैं जो मेरे पास नए पंख लेकर गया था, मैं दूसरे लड़कों को देखते हुए और उनकी नकल करके सीखने की मैं कोशिश करते हुए अपने नए जलपंखों के सहारे तैर रहा था। यानी कि एपिंग का मतलब है उनकी कॉपी करना उन दूसरे लड़कों की। I did this 2 or 3 times on different days and was just beginning to feel at ease in the water when the misadventure happened.
अब यहाँ पर ऐसा मैंने अलग-अलग दिनों में दो या तीन बार किया था और मुझे पानी में रहना अच्छा लगने ही लगा था कि दुर्घटना हो गई। यानी कि ऐसा उसके साथ उस समय हुआ जब वो थोड़ा आसान फील कर रहा था और डर उसके थोड़ा दूर जा रहा था, तभी उसके साथ दुर्घटना घटित हो गई। I went to the pool when no one else was there. मैं तरणताल पर उस समय गया जब वहाँ कोई भी नहीं था। The place was quiet. जगह पूरी तरह शांत थी। The water was still and the tiled bottom was as white and clean as a bathtub. और जगह शांत थी, पानी स्थिर था और टाइल लगा तल एक बाथ टब जितना सफेद और स्वच्छ था। I was timid about going in alone, so I sat on the side of the pool to wait for others. मैं अकेला तरणताल में अंदर जाने से डर रहा था, इसलिए दूसरों की प्रतीक्षा करने के लिए ताल के एक किनारे पर बैठ गया। I had not been there long when in came a big bruiser of a boy, probably 18 years old. मुझे वहाँ ज़्यादा देर नहीं हुई थी कि इतने में वहाँ एक हट्टा कट्टा दबंग लड़का आया, शायद वो अट्ठारह साल का होगा। He had thick hair on his chest. उसकी छाती पर घने बाल थे। He was a beautiful physical specimen with legs and arms that showed rippling muscles. वह शारीरिक बनावट का एक सुंदर नमूना था जिसकी टांगों और बाहों पर लहराती मांसपेशियां दिखाई दे रही थी। He yelled, वह जोर से चीखा, हाय स्किनी और पतले मरियल, how would you like to be ducked? तुम किस तरह से, किस प्रकार से डुबकी लगवाना चाहोगे? With that he picked me up and tossed me into the deep end. ऐसा कहकर उसने मुझे उठाया और गहरे छोर की तरफ फेंक दिया। I landed in a sitting position, swallowed water. मैं बैठा हुआ था वैसा वैसा का वैसा ही उसी अवस्था में गिरा, पानी में स्वेलोड यानी कि निगल गया, पानी पी गया। And went at once to the bottom, और सीधा तले में चला गया। I was frightened but not yet frightened out of my wits. मैं डर गया था लेकिन डर से मेरी अक्ल खराब नहीं हुई थी, मेरी बुद्धि अभी भी काम कर रही थी।
On the way down I planned when my feet hit the bottom I would make a big jump, come to the surface, lie flat on it and paddle to the edge of the pool. Students, ये लाइन मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि उसने पानी में डूबते हुए क्या योजना बनाई थी। आप इसे अच्छे से याद कर लें, इसमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जब रास्ते में था वो, यानी जब डूब रहा था, नीचे जाते जाते मैंने योजना बनाई, जब मेरे पैर तल से टकराएँगे तो मैं जोर से उछलूँगा, ऊपर के तल सतह पर आऊँगा और इस सतह पर पसर कर लेट जाऊँगा और तैर कर तालाब के किनारे पहुँच जाऊँगा। ऐसा उसने योजना बनाई थी जब वो डूब रहा था। इसके बाद में it seemed a long way down, लेकिन उसे ये जो दूरी थी ये काफ़ी ज़्यादा लंबी लगी, यानी कि ये जो गहराई थी वो काफ़ी समय लगा उसे डूबने में। Those 9 feet were more like 90 and before I touched bottom my lungs were ready to burst. यानी वो जो 9 फीट थे वो 90 फीट के समान लगे और तल को छूने से पहले ही मेरे फेफड़े फटने को तैयार थे। बर्स्ट यानी फटना, लंग्स यानी फेफड़े। But when my feet hit bottom, I summoned all my strength and made what I thought was a great spring upwards. लेकिन जब मेरे पैर तले को टच हुए तो मैंने पूरी सम्मन यानी कि इकट्ठा करना, ऑल माय स्ट्रेंथ पूरी ताकत को, और जोर से ऊपर की तरफ एक छलांग, स्प्रिंग यानी उछाल लेना, छलांग लगाई, जंप लिया। I imagined I would bob to the surface like a cork. मैंने सोचा था कि मैं कॉर्क यानी बोतल के ढक्कन के समान ऊपर पहुँच जाऊँगा, ऐसा उसने सोचा था। Instead I came up slowly, लेकिन उसके बजाय मैं बहुत धीरे धीरे ऊपर आया। I opened my eyes and saw nothing but water, water that had a dirty yellow tinge to it. जब मैंने आँखें खोली तो पानी के अलावा कुछ भी नजर नहीं आया। ऐसा पानी जिसमें गंदी पीली रंगत थी, यानी जिसका टिंज यानी कलर यहाँ पर पीला रंग का पानी था। आई ग्रू पैनिकी, और मैं घबरा गया, डर गया। I reached up as if to grab a rope and my hands clutched only water. मैंने हाथ ऊपर किए मानो कोई रस्सी पकड़ लूँगा, लेकिन मेरे हाथों की पकड़ में सिर्फ पानी आया। I was suffocating, मेरा दम घुट रहा था। सफोकेटिंग यानी दम घुटना। I try to yell but no sound came out. मैंने येल यानी क्राई, चीखने की कोशिश की, लेकिन कोई आवाज़ बाहर नहीं आई। Then my eyes and nose came out of the water but not my mouth.
फिर उसके बाद मेरी आंखें और नाक पानी से बाहर आई, किंतु मेरा मुंह नहीं। I flailed at the surface of the water, swallowed and choked. मैं पानी के ऊपर हाथ पैर मारता रहा, पानी पी गया और मेरा गला अवरुद्ध हो गया। फ्लेल्ड यानी कि जोर जोर से हाथ पैर मारना। और इसके बाद में I try to bring my legs up but they hung they hung as dead weights dead weights paralysed and rigid. मैंने अपनी टांगों को ऊपर लाने की कोशिश की, परंतु वे भी निर्जीव भार की भांति गतिहीन और कठोर होकर नीचे लटकी रही। यहाँ पर वेट्स का मतलब है भारी वस्तुएं, पैरालाइज्ड का मतलब है गतिहीन हो जाना, रिजिड यानी कठोर हो जाना। A great force was pulling me under. एक बड़ी ताकत मुझे नीचे खींच रही थी। I screamed but only the water heard me. मैं जोर से चीखा, किंतु केवल पानी ने मेरी आवाज़ सुनी। I had started on the long journey back to the bottom of the pool. मैं तालाब के पेंदे की ओर अपनी लंबी यात्रा पर वापस शुरू हो चुका था। I struck at the water as I went down, expending my strength as one in a nightmare fights an irresistible force. मैं जोर जोर से पानी पर हाथ पैर मार रहा था जब मैं नीचे जा रहा था और मेरी पूरी शक्ति ऐसे ही खर्च हो रही थी जैसे कि किसी डरावने सपने में कोई व्यक्ति किसी अपराजेय शक्ति से लड़ रहा हो। I had lost all my breath. मेरी सांसें मेरी सांसें पूरी तरह से रुक गई थी। My lungs ached. मेरे फेफड़े दर्द कर रहे थे। My head throbbed. मेरा सिर धड़क रहा था। I was getting dizzy. मुझे चक्कर आ रहे थे। But I remembered my strategy. लेकिन मुझे मेरी रणनीति याद थी। I would spring from the bottom of the pool and come like like a cork to the surface. मुझे अपनी वो रणनीति याद थी कि मैं ताल के तल से छलांग लगाऊंगा और कॉर्क की भांति सतह पर ऊपर आ जाऊंगा। I would lie flat on the water. मैं पानी पर बिल्कुल फैल जाऊंगा, पसर कर लेट जाऊंगा। Strike out with my arms and thrash with my legs. और मैं अपनी बाहों से, अपनी भुजाओं से पानी पर प्रहार करूंगा और टांगों को फटकारूंगा।
Then I would get to the edge of the pool and be safe. फिर मैं ताल के किनारे पहुंच जाऊंगा और सुरक्षित हो जाऊंगा। I went down, down endlessly. मैं अनंत रूप से नीचे जाता जा रहा था। I opened my eyes. मैंने अपनी आंखें खोली। Nothing but water with the yellow glow, dark water that one could not see through. लेकिन मुझे उस पानी के सिवा कुछ नजर नहीं आया। वो पीला ग्लो, उसमें पहले टिंज मीनिंग आया था, यहाँ ग्लो आया है जिसका अर्थ भी रंग होता है, कलर होता है। वो काला पानी, पीला पानी जिसमें आर पार कुछ नजर नहीं आता, अंधकार भरा डार्क वाटर, ऐसा उसके साथ हुआ था। स्टूडेंट्स, शेष चैप्टर अगले पार्ट में, आप चैनल के साथ बने रहें और इस वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर करें, अपने चैनल को भी सब्सक्राइब करें और न्यू Class 12 की प्लेलिस्ट ज़रूर विजिट करें। Thank you.